नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रीश और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा स्कॉर्पियो के नेक्स्ट जनरेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, महिंद्रा ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि वो 27 जून 2022 को अपनी स्कॉर्पियो का नया जनरेशन निकाल रहे हैं। स्कॉर्पियो का नया जनरेशन आएगा SCORPIO N के नाम से। जो आउटगोइंग अभी जो मॉडल मार्केट के अंदर है वो भी महिंद्रा जो है सेल करेगी। वो स्कॉर्पियो क्लासिक के नाम से महिंद्रा सेल करने वाली है। जो अगर नए मॉडल की बात करें तो बहुत ज़्यादा देखने में सुंदर लग रहा है, बहुत ज़्यादा बोल्ड लुक है इसके अंदर, काफ़ी ज़्यादा एडवांस पुराने वाले से हो चुका है। कंफर्ट जो है गाड़ी का इंक्रीज़ कर दिया गया है। कंफर्ट के साथ साथ सनरूफ भी है, पैनोरामिक ना होकर छोटा वाला सनरूफ दिया गया है इसके अंदर। अगर बात करें इसकी पीछे वाली लाइट्स के बारे में तो बहुत ज़्यादा सुंदर देखने को लगती है, कहीं ना कहीं वॉल्वो एक्सी नाइन्टी की जो है याद दिलाती है। और
स्टीयरिंग इसमें X U V seven double O जैसा ही मिलने वाला है। बूट स्पेस की बात करें तो वो ख़त्म हो चुका है, बहुत ना के बराबर बूट स्पेस इसके अंदर बचा है अब, क्योंकि जो पीछे वाली जो सीट्स है पहले तो साइड फेसिंग आती थी, अब इसके अंदर आने लग गई फ्रंट फेसिंग। पर हो सकता है बेस मॉडल या फिर जो मिड मॉडल है उसके अंदर आपको वापस साइड फेसिंग का ऑप्शन मिल जाए। इंटीरियर जो है इसका ब्राउन और ब्लैक कलर का दिया है, जो कि गंदा कम होगा, अच्छी बात है। आपको डोर वगैरह ओपन वगैरह होने की आपको इसमें वार्निंग मिल जाती है। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम इसके अंदर आपको मिल जाता है। मीटर आपको एनालॉग भी मिलेगा और डिजिटल का कॉम्बो मिक्स मिलेगा, जैसे किया सेल्टोस के अंदर देखने को मिलता है। मीटर जो है इसका स्पीड मीटर देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। काफ़ी रात को जब अपन ड्राइव वगैरह करेंगे तो देखने में भी इसके पीछे वगैरह जो कई तरीके की लाइट्स वगैरह जो है डाली गई है, जो देखने में बहुत ज़्यादा स्मार्ट लगती है, बहुत ज़्यादा रात को अच्छा लुक आता है, जिसका एम्बियंस अच्छा क्रिएट होता है गाड़ी के अंदर। फिर बात करें इसके फ़ीचर्स वगैरह और आगे बढ़ें तो इसके अंदर आपको यू एस बी कंट्रोल वगैरह जो है, यू एस बी का दे दिया है आपको इसके अंदर ऑप्शन। दो आप चार्जिंग वगैरह के सॉकेट्स वगैरह कई दे दिए हैं। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल जो है गाड़ी के अंदर SCORPIO N के अंदर आपको ऑफर किया जा रहा है। पार्किंग ब्रेक जो होगा आपका वो मैनुअली होगा, वो डिजिटल वाला नहीं आने वाला। मैनुअल के अंदर भी वैसे ही हाथ से खींचने वाला आएगा इसके अंदर। और डिस्प्ले की बात करें, जो मेन इसकी बीच वाली जो डिस्प्ले आती है वो लगभग आएगी आपकी आठ इंच की जो है डिस्प्ले आएगी। वही हम बात करें अगर इसके पार्क पुश बटन स्टार्ट वगैरह इसके अंदर दिया गया है, पुश बटन स्टार्ट गाड़ी के अंदर आएगा। स्टीयरिंग आपका कंट्रोल स्टीयरिंग के ऊपर क्रूज़ कंट्रोल वगैरह सब मिलेंगे आपको, आप वहाँ से डिस्प्ले वगैरह सेट कर सकेंगे आप और एडजस्ट वगैरह जो भी मीडिया के कंट्रोल्स आपके पास वहाँ पे रहेंगे। फिर बात करें इसके सेकंड रो में, तो सेकंड रो में भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस इसके अंदर कराई गई है अवेलेबल। और जो गेट है पहले से थोड़े से ज़्यादा मोटे हो गए। सोनी का 360 डिग्री साउंड सिस्टम भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा। पीछे वही जो है पीछे से जो चारों तरफ ऊपर कवर रहता है, चारों तरफ उसके स्पीकर्स रहते हैं। फिर आपकी पीछे वाली जो सीट्स होगी, पीछे वाली सीट्स में भी आपको वेंट्स वगैरह सब प्रोवाइड कराए गए हैं। आराम से आराम से आपको सफोकेशन वगैरह नहीं लगेगा। पीछे भी लाइट सेपरेटली दी गई है पीछे वाले कैबिन के लिए, थर्ड रो के लिए। बीच में भी आपके पास लाइट मिलती है। और फ्रंट के अंदर जो है आपको सनरूफ इसके अंदर पैनोरामिक ना मिल करके छोटा वाला सनरूफ जो है वही मिलेगा। फिर इसके अंदर जो पहले बड़ी शिकायत थी X U V seven double O के साथ कि भाई उसकी जो वाइट इंटीरियर दिया था वो गंदा बहुत जल्दी हो जाता था, लेकिन अब इसके अंदर जो आपको ब्लैक और ब्राउन कलर का जो कॉम्बिनेशन दिया है, इससे क्या होगा कि आपका जो गाड़ी का है ज़्यादा डर्ट नहीं पकड़ेगी और आप रूरल एरिया वगैरह में भी अगर जाएंगे करेंगे तो भी आपको कोई परेशानी वहाँ पे नहीं होने वाली। जो इसका अगर बात करें तो आपको वहाँ दो कप होल्डर मिल जाते हैं और जो एयर वेंट्स फ्रंट के साइड वाले लग रहे हैं वो लग रहे हैं पुराने वाली जनरेशन के, जो फर्स्ट जनरेशन जो स्कॉर्पियो आई थी, फर्स्ट सेकंड जनरेशन, वैसे जो है इसके वेंट्स वगैरह लग रहे हैं। उसके बाद में जो थर्ड फेस लिफ्ट आया था उसके अंदर तो थोड़ा सा चेंज कर दिया था। गाड़ी का जो ग्लोव बॉक्स है वो भी आपको मिल जाता है, बीच में कैप्टन सीट्स का भी इसमें आपको ऑप्शन दिया है। फिर सनरूफ जो है इसके अंदर आपको, जैसे मैंने पहले बताया, छोटी दे रहे हैं सनरूफ इसके अंदर, और शेड जो है सनरूफ का वो हाथ से खोलना पड़ेगा। जो ग्लोव बॉक्स जो है गाड़ी का इतना बड़ा अवेलेबल नहीं करा गया है, ग्लोव बॉक्स छोटा ही है। फिर आपको जो है कर्टन एयरबैग्स भी गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। कर्टन एयरबैग के एयरबैग्स के साथ में जैसे आप गाड़ी पे चढ़ने के लिए आपको हैंडल भी वहाँ पे जो है ड्राइवर साइड में भी अवेलेबल हो जाएगा। वैसे क्या होता है कि कई गाड़ियों में ड्राइवर साइड में अवेलेबल नहीं होता। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, पार्किंग के सेंसर मिल जाएंगे और मैनुअल सीट्स एडजस्टमेंट आपको यहाँ पे मिल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। वही जो पुराने वाली जनरेशन की एक्सयूवी के अंदर ये कंट्रोल आते थे, एसी का पीछे वाला आपको वैसा ही दिया गया है। डुअल जोन इसमें आता है, climate control, air conditioner automatic, और साथ ही साथ जो आपके विंडो अप डाउन करने के जो आपके बटन हैं ये आपको पुराने वाली एक्सयूवी की याद दिला देंगे। और इसके अंदर बड़ी एसयूवी के जैसे जो होता है साइड के अंदर ना देके जो फ्रंट ए पिलर है उसके अंदर मिल जाते हैं। लाइटिंग की अगर गाड़ी की बात करें तो एक प्रोजेक्टर और एक हेडलैम्प आपको जो है जैसे पुरा, पुरानी स्कॉर्पियो के अंदर आता था एक प्रोजेक्टर, दूसरा आपको हेडलैम्प नॉर्मल बल्ब वाला वैसा ही दिया गया है। और इसके अंदर सी टाइप की जो है डीआरएल नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगी, एक फ्लोटिंग इंडिकेटर भी आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ में जो है जो इसका फॉग लैम्प आएगा वो एलईडी बता रहे हैं कि एलईडी आएगा। फिर अगर इसकी सामने वाली ग्रिल की बात करें तो वही सेवन स्पोक जो महिंद्रा आजकल कर रहा है, जो उसकी जो डिज़ाइन उस लेगेसी क्रिएट कर रहा है वो अपनी वो वही वाला दिया गया है। सेवन सामने के सामने जो है आपको सात ग्रिल मिल जाएगी। और वही महिंद्रा का जो नया वाला लोगो है वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। उसके साथ बात करें तो गाड़ी जो है पूरी महिंद्रा ने रिवील कर दी है। इसके अंदर जो कलर ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे,
टोटल सेवन कलर्स जो है महिंद्रा आपको SCORPIO N के साथ ऑफर करेगी, जो है aqua marine, molten red range, mystic copper, galaxy grey, Napoli black, rocky beige और पर्ल वाइट कलर जो है आपको ऑफर करने वाली है महिंद्रा इसके साथ। फिर बात कर ले इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में तो डीजल और पेट्रोल दोनों के अंदर अवेलेबल रहेगी। दोनों के अंदर ही जो है आपको इसके अंदर ऑटोमेटिक वेरिएंट मिलेंगे। और डीजल जो है वो 140 हॉर्स पावर जनरेट करेगा, पेट्रोल जो है 175 हॉर्स पावर जनरेट करेगा। एमस्टेलियन जो पेट्रोल इंजन आता है इसका चारों में डिस्क ब्रेक आएंगे, नाइन इंच की डिस्प्ले इसके अंदर ऑफर करी जाएगी, auto car play, Android auto आएगा, वायरलेस चार्जर आएगा, एयर प्योरीफायर आएगा, 360 डिग्री कैमरा आएगा। तो इन सब फीचर्स के साथ जो है महिंद्रा अपनी न्यू SCORPIO N को लॉन्च कर रहा है, जो कि सेगमेंट में अभी तक देखा जाए तो सफारी वगैरह में नहीं आया। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित चलें। धन्यवाद।